हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आज इस वीडियो में मैं आपको Bike और स्कूटर संबंधित कुछ बेहतरीन न्यूज़ देने वाला हूं, जिसमें मेरे पास जो पहली न्यूज़ है वो है बजाज Pulsar 220 BS6 को लेकर। इस Bike में बजाज कंपनी ने कुछ बदलाव किए हैं। अब इसके जैसे कॉस्मेटिक चेंज तो कुछ हुए नहीं है, इंजन में कुछ बदलाव हुआ नहीं दोस्तों। इसमें जो आपको डिजिटल और एनालॉग मीटर मिलता था उसी में बदलाव हुआ है, और खास करके डिजिटल मीटर में दोस्तों उसका इंटरफेस चेंज कर दिया गया है। अब ये Bike पहले से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको देगी, जैसे कि अब ये Bike आपको माइलेज भी बताएगी, पेट्रोल पेट्रोल टैंक में जो पेट्रोल रहेगा उससे कितने किलोमीटर जाएगी ये भी आपको बताएगी, साथ में साइड स्टैंड, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। लेकिन अभी डिजिटल क्लॉक इसमें आपको नहीं मिल पाएगी। तो यही इसके मीटर में बदलाव हुआ है। और आगे चलकर, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि पल्सर 125, पल्सर 150 में इसी साइज का आपको मीटर मिलता है, फीचर्स अलग होते हैं। तो आगे चलकर जो इसमें आपको फीचर्स मिल रहे हैं वही आपको पल्सर 125 या पल्सर 150 में भी मिल जाएंगे दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। प्राइस कितनी बढ़ी है दोस्तों, ये आने के बाद जब हमारे यहाँ आ जाएगी तो मैं Bike दिखाकर आप लोगों को वीडियो बनाऊंगा और उसमें आपको बताऊंगा कि प्राइस पहले से कितनी बड़ी है BS6 Pulsar 220 की। तो आने के बाद इसके बारे में कंफर्म हो पाएगा दोस्तों। तो ये तो थी मेरे पास पहली न्यूज। दूसरी न्यूज की बात करें तो यामाहा की R15 वर्जन 3 जो कि इंडोनेशिया में कुछ और कलर के साथ आई है, तीन नए कलर इसमें अब आपको और मिलेंगे और जिसमें काफ़ी अट्रैक्टिव कलर मिलेंगे दोस्तों। तो आप इन कलर को भी देखें, क्योंकि हो सकता है भविष्य में ये, मतलब जल्दी ही 2021 में ये इंडिया में भी इस कलर में लॉन्च हो सकती है दोस्तों। तो इसमें आपको एक मैट ब्लैक कलर मिलता है, जिसमें पहले से भी ये Bike आती थी, जैसे कि ब्लैक कलर में तो पहले से ही आ रही है, लेकिन अब जो आ रहा है वो मैट ब्लैक कलर आएगा, जिससे ये Bike और थोड़ी सी ज्यादा देखने में अट्रैक्टिव लगेगी। और अगले कलर की बात करें दोस्तों तो इसमें आपको मेटेलिक ब्लू कलर मिल जाएगा, जिसमें आप मडगार्ड पर देखेंगे तो आपको सिल्वर कलर में अगला मडगार्ड मिलेगा। इसके एलॉय व्हील आपको ब्लू कलर में मिल जाएंगे और पूरी Bike मेटेलिक ब्लू में रहेगी, तो Bike देखने में और ज्यादा अच्छी लगेगी। और अगले कलर की बात करें तो आपको इसमें मेटेलिक सिल्वर मिलेगा, जिसमें पूरी Bike आपको मेटेलिक सिल्वर कलर में रहेगी और इसके एलॉय व्हील आपको येलो कलर में मिलेंगे, जिससे ये Bike और ज्यादा अच्छी लगेगी। और इसमें आपको और ज्यादा ऑप्शन मिल जाएंगे कलर के, तो जिससे आप खरीद सकेंगे एक बेहतरीन अपने लिए अपनी मनपसंद Bike यामाहा की R15 वर्जन 3, और हो सकता है वर्जन 4 भी आ जाए दोस्तों। तो ये तो थी मेरे पास दूसरी न्यूज। और अगली न्यूज की बात करें दोस्तों तो टीवीएस की Xl 100 जो है वो आपको बिनर एडिशन में मिल जाएगी। इसमें आपको डिलाइट ब्लू पेंट स्कीम मिल जाएगी, ड्यूल टोन सीट मिल जाएगी और इसके अलावा कुछ इसमें और ज्यादा बदलाव नहीं हुए हैं दोस्तों। तो ये भी मेरे पास न्यूज है कि अगर आप Xl 100 खरीदने वाले हैं तो आप बिनर एडिशन भी खरीद सकते हैं दोस्तों। और अगली न्यूज की बात करें तो जावा की बाइकों में अब आपको एलॉय व्हील का भी ऑप्शन मिल जाएगा, ब्लैक कलर के एलॉय व्हील भी इसमें आपको मिल जाएंगे। अब जावा की बाइकों के ज़्यादा शोरूम नहीं है, ज़्यादा बिकते नहीं हैं, तो उनके बारे में और ज़्यादा मेरे पास जानकारी नहीं है। सिर्फ मेरे पास जो न्यूज़ है कि उनमें आपको एलॉय व्हील के भी ऑप्शन मिल जाएंगे दोस्तों। और दोस्तों अगली न्यूज़ की मैं बात करूं तो जैसा कि आपने बजाज चेतक इलेक्ट्रिक स्कूटर देखा, टीवीएस का आपने इलेक्ट्रिक स्कूटर देखा, तो वैसे आगे चलकर आपको यामाहा का भी इलेक्ट्रिक स्कूटर देखने को मिल जाएगा। आप चाहे 2021 में देखने को मिले या फिर 2022 में देखने को मिले तो आपको देखने को जरूर मिलेगा। तो ये तो मेरे पास न्यूज़ थी दोस्तों जो मैंने आपको इस वीडियो में बताई।
और आगे चलकर जैसे कि क्लासिक 350 भी जल्द ही आ जाएगी नए मॉडल में, नए इंजन के साथ, तो जैसे ही बाइकें आती जाएंगी मैं उनकी ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।